नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Biology Booster में। और दोस्तों ये जो वीडियो है 11th class biology स्टूडेंट्स के लिए है। 11th class biology हम लोग कर रहे हैं और 11th class biology में चैप्टर नंबर 9 बायोमोलिक्यूल हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, चैप्टर नंबर 9 जो है 11th class biology का वो बायोमोलिक्यूल है और उस चैप्टर को हम पढ़ रहे हैं। उस पर ऑलरेडी 4 वीडियो मैंने अपलोड कर दिए हैं, अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए, तभी आपको ये वीडियो समझ में आ पाएगा, ठीक है। तो ये कौन सा वीडियो है, ये फिफ्थ वीडियो है। दिन में शूट कर रहा हूँ तो थोड़ा सा लाइट आ रही होगी फेस पे, ठीक है, इसको अवॉइड करें, पढ़ने पे ध्यान देना। आ, तो फिफ्थ पार्ट है ये बायोमोलिक्यूल चैप्टर पे, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ आपको कि अगर आपको लाइव लेक्चर्स चाहिए या नोट्स चाहिए या टेस्ट सीरीज चाहिए Biology Booster की, तो आप Biology Booster ऐप डाउनलोड करके वहाँ से उसे परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसे शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने इसमें कार्बोहाइड्रेट पढ़ा था, ठीक है। हमने एक सीक्वेंस डिस्कस किया था स्टार्टिंग वीडियो में, इंट्रोडक्शन में, और उसमें एक पैटर्न हमने देखा था कि उस पैटर्न में हमको इस चैप्टर को पढ़ना है, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट था। कार्बोहाइड्रेट में तीन टाइप होते हैं, मोनोसेक्राइड, डाइसेक्राइड और Polysaccharide, ठीक है। तो Polysaccharide आधा हमारा हो गया था, आधा बचा हुआ है, वो करेंगे, और उसके बाद फंक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमारा कार्बोहाइड्रेट कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम फैट पढ़ेंगे और उसके बाद हम पढ़ेंगे क्या, प्रोटीन्स, ठीक है। और उस, इस तरीके से आगे ये चैप्टर बढ़ेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली बात, the starch IQ. Starch IQ क्या होता है, एक टाइप का Polysaccharide है। कार्बोहाइड्रेट तो है, ऑब्वियस सी बात है। कौन सा कार्बोहाइड्रेट है, कॉम्प्लेक्स, यानी कि Polysaccharide है, ठीक है। स्टार्च आई टू एक टाइप है कॉम्प्लेक्स Polysaccharide का, ठीक है। Is blue in colour. Starch IQ जो रहता है वो कैसा रहता है, ब्लू इन कलर। स्टार्च कैसा रहता है, ब्लू रहता है कलर में, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। सेलुलोज, सेलुलोज भी अगेन एक क्या है, Polysaccharide है। Cellulose does not contain complex helices, ठीक है, हेलिक्स। सेलुलोज में कॉम्प्लेक्स हेलिक्स नहीं होते हैं and hence can not hold I two, ठीक है। देखो कमाल की बात है, जो सेलुलोज है ना आपका, ये कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, इसमें इस, इस कॉम्प्लेक्स हेलिक्स हेलिकेज नहीं होते, ठीक है, हेलिक्सेस नहीं होते इसमें। तो हेलिक्सेस अगर नहीं होंगे तो ये होल्ड नहीं कर पाता आई टू को। तो हमें यहाँ पे काम की बात क्या पता पड़ी, काम की बात ये पता पड़ी कि जो आपका सेलुलोज है उसमें हेलिक्सेस नहीं होते, हेलिक्सेस नहीं होने के कारण वो आई टू को होल्ड नहीं कर पाता, यानी कि सेलुलोज जो है ये स्टार्च आई टू को होल्ड नहीं कर पाएगा। समझ में आई ये बात, ये इस तरीके से है, ठीक है।
इसके बाद plant cell wall are made up of cellulose. हमें हम सभी को पता है कि प्लांट की जो सेल वॉल होती है, चैप्टर एट में भी हमने पढ़ा था, वो किसके बनी होती है, सेलुलोज की। सेलुलोज अगेन क्या है, ऊपर भी बता चुका हूं मैं, एक कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट में भी कौन सा टाइप का कार्बोहाइड्रेट, कॉम्प्लेक्स टाइप का कार्बोहाइड्रेट, मतलब Polysaccharide, ठीक है। तो सेलुलोज जो है उससे बनी होती है प्लांट की सेल वॉल, और ये सेलुलोज जो होता है ये हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है प्लांट किंगडम का। मेरी बातों को एक एक शब्द बिल्कुल ध्यान से सुनना। सेलुलोज जो होता है ये हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है प्लांट किंगडम का, पूरे वनस्पति जगत का सबसे कठोर तत्व, कठोर सब्सटेंस अगर कोई आपसे पूछे तो वो है सेलुलोज, ठीक है। क्लियर है ये बात। Paper made from plant pulp and cotton fibre is cellulosic, ठीक है। पेपर बनते हैं प्लांट से, सिंपल सी बात है, प्लांट पल्प से, प्लांट का जो पल्प होता है उससे पेपर बनाए जाते हैं। पेपर बनाते हैं हम, पेड़ काटते हैं, पेपर बनाते हैं और पेपर पे लिखते हैं कि पेड़ मत काटो, ठीक है, कमाल का इंसान है। खैर, paper made from plant pulp, plant pulp से आ, आ, पेपर बनाए जाते हैं। और कॉटन फाइबर, कॉटन जो हम लोग पहनते भी हैं, ठीक है, कॉटन फाइबर जो होता है, कॉटन फाइबर से ही कपड़ा बनेगा फिर, ठीक है। तो कॉटन फाइबर इज सेलुलोजिक, ठीक है। कॉटन फाइबर कैसे रहता है, सेलुलोजिक रहता है, ठीक है। Paper made from plant pulp and cotton fibre is cellulosic. Cotton fibre कैसा रहता है, सेलुलोजिक रहता है, मतलब सेलुलोज से बना होता है, ठीक है। क्लियर है ये बात। There are many complex polysaccharide in nature, बहुत सारे कॉम्प्लेक्स Polysaccharide हैं, ये तो हमने यहाँ पे दो ही पढ़े, ग्लाइकोजन भी एक Polysaccharide है, और आप कमेंट करके एग्जाम्पल बताना और Polysaccharide के, ठीक है, और भी कई सारे Polysaccharide होते हैं, ठीक है। They have as building blocks amino amino sugars and chemically modified sugars, example glucosamine and acetyl glucosamine etcetera, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं इस पॉइंट को, इंपॉर्टेंट है। They have as building block, ठीक है, ये बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं किसके, किसके बिल्डिंग ब्लॉक होते हैं, ठीक है, ये बिल्डिंग ब्लॉक हैं, अमाइनो शुगर्स हैं ये, ठीक है, ये बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं। बिल्डिंग ब्लॉक्स मतलब ये एक तरीके से किसी स्ट्रक्चर को बनाने में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। इसके अलावा ये अमाइनो शुगर्स हैं, ठीक है, अमाइनो शुगर्स हैं ये, और केमिकली मॉडिफाइड शुगर भी हैं ये, केमिकली मॉडिफाइड शुगर भी होते हैं Polysaccharide, ठीक है। अब केमिकली मॉडिफाइड शुगर में एग्जाम्पल दिए हुए हैं यहाँ पे दो, ग्लूकोजामाइन कौन सा है ग्लूकोजामाइन, और दूसरा एन एसिटाइल गैलेक्टोजामाइन, ठीक है। भैया देखो नाम तो बड़े बड़े याद करने ही पड़ेंगे, डॉक्टर बन जाओगे या फार्मासिस्ट बनोगे तो बड़े बड़े नाम दवाइयों के लिखने ही पड़ेंगे, इस तरीके के नाम आपको याद होने ही चाहिए, ठीक है। तो ग्लूकोजामाइन और एन एसिटाइल गैलेक्टोजामाइन एक्सेट्रा, ठीक है, ये पॉइंट है इस तरीके से, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है, ताकि इस टाइप के वीडियोस आपको मिलते रहें और बायोलॉजी आपकी लाइफ में आसान बनती रहे, ठीक है। चलिए ये समझ में आ गया।
एक्सोस्केलेटन ऑफ आर्थ्रोपोड्स, आर्थ्रोपोड्स क्या होते हैं? आठ पांव वाले कीड़े, मैंने बताया था आपको आर्थ्रोपोड्स क्या होते हैं, आठ पांव वाले कीड़े। Have a complex polysaccharide called chitin. इनकी जो आउटर, अ, जो, अ, एक्सोस्केलेटन होता है, जो इनकी बाहर की त्वचा होती है पूरी, वो किससे बनी होती है? एक कॉम्प्लेक्स Polysaccharide से बनी होती है। Polysaccharide में भी कॉम्प्लेक्स, ठीक है, और वो Polysaccharide कौन सा होता है? काइटिन। याद रखना भाई इस बात को, ठीक है। काइटिन की बनी होती है आर्थ्रोपोड के एक्स, अ, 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 जो एक्सोस्केलेटन होता है आर्थ्रोपोड्स का, वो किसका बना होता है? काइटिन का बना होता है। आर्थ्रोपोड्स में सभी इंसेक्ट नहीं आते, आर्थ्रोपोड्स में कौन से इंसेक्ट आते हैं? आठ पांव वाले कीड़े, यानी कि जैसे बिच्छू हो गया, अ, जैसे <clears throat> इसके अलावा आपका केकड़ा हो गया, ठीक है, इस टाइप के जो कीड़े हैं जिनके बहुत सारे ऐसे पाँव रहते हैं, बहुत सारे भी नहीं होने चाहिए, मतलब ऐसे नहीं कि कन खजूरा उसके बहुत सारे पाँव रहते हैं, ठीक है, अ, तो इस टाइप से भी नहीं, आठ पाँव का समूह हो, ठीक है, मतलब चार पाँव इधर हो, चार पाँव इधर हो। अब आप एक कीड़े को पकड़ना आज और उसके पाँव काउंट करना, लेकिन ध्यान रखना काटना ले, ठीक है, थोड़ा ढंग से पकड़ना और उसके पैर काउंट करना, वन टू थ्री फोर, फोर इधर होंगे, फोर इधर होंगे, तो आर्थ्रोपोड है, ठीक है, क्लियर है ये बात। सबसे ज़्यादा स्पीशीज है आर्थ्रोपोड्स की इस दुनिया में एनिमल्स में, ये मैंने आपको एनिमल किंगडम में भी बताया था, ठीक है। These complex polysaccharide are mostly homopolymers. ये कॉम्प्लेक्स Polysaccharide जो होते हैं वो कैसे होते हैं? होमोपॉलीमर्स होते हैं, ठीक है। हाँ, तो ये स्पेशली जो वीडियोस हैं ये वैसे तो सभी स्टूडेंट्स के लिए हैं, लेकिन ये डेडिकेटेड हैं मेरे जो 11th प्राइम बैच वाले स्टूडेंट्स हैं, अ, नावेद अली खान और, अ, अ, आयान हुसैन और बहुत सारे रिया, बहुत सारे नाम है, मुझे एग्जैक्ट नाम सारे याद नहीं है, लेकिन उन बच्चों के लिए स्टूडेंट है, बहुत ही अच्छे बच्चे हैं और बहुत ही ढंग से पढ़ते हैं। सभी बच्चे अच्छे हैं वैसे, अ, लेकिन उनके मुझे नाम एग्जैक्टली याद है क्योंकि ऐप पे जुड़े हुए हैं वो, ठीक है। चलिए, homopolymer, these complex polysaccharide are mostly homopolymer. ये कॉम्प्लेक्स Polysaccharide जो होते हैं, ये जो कॉम्प्लेक्स Polysaccharide होते हैं ये होमोपॉलीमर्स होते हैं, ठीक है। पॉलीमर तो हैं ये, लेकिन कैसे हैं? होमोपॉलीमर, ठीक है। These complex polysaccharide are mostly homopolymer, these complex polysaccharide are mostly what? Homopolymer. समझ में आई ये बात, ठीक है। अब देखो फंक्शन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, इसका फंक्शन Polysaccharide का नहीं, पूरा कार्बोहाइड्रेट हमने पढ़ लिया, मोनोसेक्राइड पढ़ लिया, डाई पढ़ लिया, डाइसेक्राइड पढ़ लिया और Polysaccharide भी पढ़ लिया। तो पूरे कार्बोहाइड्रेट का फंक्शन क्या होता है? दो मेन फंक्शन है जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखने हैं बच्चों, ठीक है। सबसे पहला है provide energy to our body by oxidation of food. ये एनर्जी प्रोवाइड करता है हमारी बॉडी को ऑक्सीडेशन ऑफ फूड से। अब ये ऑक्सीडेशन ऑफ फूड क्या है सर, ये क्या बता दिया आपने, तो समझ में नहीं आया। ऑक्सीडेशन ऑफ फूड क्या होता है? ऑक्सीडेशन ऑफ फूड का मतलब साधारण भाषा में अगर मैं बोलूं तो खाने को तोड़ना, ग्लूकोज को तोड़ना, ठीक है। तो ग्लूकोज तो ये खुद ही है, ये टूटेगा तभी तो एनर्जी बनेगी।
अरे भाई हमारे सेल के अंदर क्या होता है, ग्लूकोज होता है, तो ऑक्सीजन उस सेल के अंदर जाता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्लूकोज टूटता है, तभी तो एटीपी बनता है, तभी तो एनर्जी बनता है। तो वो प्रोसेस होने के लिए, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड होने के लिए इसकी रिक्वायरमेंट है किसकी, ग्लूकोज की, यानी कि कार्बोहाइड्रेट की। समझ में आई ये बात? तो कार्बोहाइड्रेट इंपॉर्टेंट है किस लिए, ऑक्सीडेशन ऑफ फूड के लिए, ठीक है। दूसरी बात, help in synthesis of nucleic acid and vitamin C. Nucleic acid के सिंथेसिस में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कार्बोहाइड्रेट। न्यूक्लिक एसिड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है सेल के लिए, जिसके अंदर डीएनए भी होता है, ठीक है, तो उसके सिंथेसिस के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कार्बोहाइड्रेट। और विटामिन सी के सिंथेसिस के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। हमारे बॉडी में भी तो बन रहा होगा ना कुछ, मान लीजिए आपने कुछ खाया, ठीक है, अब वो उसके अंदर उसको कन्वर्जन कैसे होगा, ठीक है। विटामिन सी जैसे अब नींबू से मिल जाता है, संतरा से मिल जाता है, हमारी बॉडी भी उसको इस तरीके से प्रोड्यूस कर रही है, ठीक है। तो वो कहाँ पे एग्जैक्टली, मतलब किस तरीके से, किसके हेल्प से प्रोड्यूस हो रहा है, कार्बोहाइड्रेट की हेल्प से, या तो प्रोड्यूस हो रहा है या कार्बोहाइड्रेट की हेल्प से वो कन्वर्ट हो रहा है अपने सिंपल फॉर्म में, ठीक है। क्योंकि हमने तो नींबू को बिल्कुल सिंपल फॉर्म में विटामिन सी, हाँ नींबू हम खा रहे हैं और हम, मुझे तो बस विटामिन सी चाहिए इस नींबू में से, ये पूरा नींबू नहीं चाहिए मुझे, मुझे इस नींबू में से विटामिन सी चाहिए, ऐसा बॉडी करती है नहीं, हम उसे खा जाते हैं, ठीक है, उसके बाद वो पेट में जाता है, फिर वो डाइजेस्ट होता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट हेल्प करता है उस नींबू में से, ठीक है, या उस लेमन में से या ऑरेंज में से विटामिन सी को निकालने में, ठीक है। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, carbohydrate helps in synthesis of nucleic acid and vitamin C. Vitamin C के सिंथेसिस में और न्यूक्लिक एसिड के सिंथेसिस में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। बच्चों अब बात करते हैं फैट की, कि फैट क्या होता है, ठीक है। फैट, फैट यानी कि वसा, फैट को हिंदी में क्या बोलते हैं, वसा। चर्बी जो होती है ना वही फैट है आपका, ठीक है। Made up of glycerol and fatty acid. Fat किससे बना होता है, दो चीजों से, याद रखना, ग्लिसरॉल से और फैटी एसिड से, ठीक है। ग्लिसरॉल प्लस फैटी एसिड का कॉम्बिनेशन ही फैट है, वसा है, ठीक है। फैट का एक टाइप होता है लिपिड, लिपिड भी फैट ही होता है एक्चुअल में, ठीक है। लिपिड से कभी कंफ्यूज मत होना कि लिपिड क्या होता है, लिपिड भी फैट का एक टाइप ही होता है, ठीक है। बेसिकली हम फैट को पढ़ लेते हैं तो लिपिड वैसे ही समझ में आ जाएगा, ठीक है। फैट क्या होता है, मेड अप ऑफ दो चीजों से मिलकर बना होता है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड से, ठीक है। It is an ester of glycerol and fatty acid. ये एस्टर है, एस्टर समझते हैं ना केमिस्ट्री में, ठीक है। Ester of glycerol and fatty acid, glycerol और फैटी एसिड का एस्टर है ये, ठीक है। तो ये डेफिनेशन है इसकी कि किससे बना होता है, ग्लिसरॉल और फैटी एसिड से, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि it is the ester of, it is an ester of glycerol and fatty acid, ठीक है। क्लियर है ये बात, ये इस तरीके से है।
In our body fat synthesize at mitochondria. हमारी बॉडी में फैट सिंथेसाइज होता है कहाँ पे? माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। हमारे शरीर में जो है फैट कहाँ सिंथेसाइज होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया पता ही है आपको, ठीक है, सेल के अंदर होता है माइटोकॉन्ड्रिया। तो हमारी बॉडी में जो फैट जो सिंथेसाइज होता है वो एक्चुअल में कहाँ पे होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। टाइप ऑफ फैट, कितने टाइप होते हैं फैट के? दो टाइप होते हैं फैट के, saturated fatty acid and unsaturated fatty acid, ठीक है। फैट के कितने टाइप होते हैं? दो, saturated fatty acid and unsaturated fatty acid. Saturated fatty acid only have one bond is present, ठीक है। सिंगल बॉन्ड होता है सैचुरेटेड फैटी एसिड में और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में डबल बॉन्ड होते हैं, ठीक है। सैचुरेटेड फैटी एसिड में सिंगल बॉन्ड होता है, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड में कितने बॉन्ड होते हैं? डबल बॉन्ड होते हैं। क्या ये बात समझ में आई आपको? ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, कमेंट करके बताना, ठीक है, कि किसी चीज में सिंगल बॉन्ड है, किसी चीज में सिंगल बॉन्ड है तो उसको तोड़ना आसान है या किसी चीज में डबल बॉन्ड है उसको तोड़ना आसान है, ठीक है। ज्यादातर बच्चे सोच रहे होंगे कि डबल बॉन्ड वाले को तोड़ना मुश्किल है, सिंगल बॉन्ड को तोड़ना आसान है, लेकिन ये गलत है, ठीक है। देखो हमेशा एक बात याद रखना, सिंगल बॉन्ड जो है ना, सिंगल बॉन्ड वो अपने एक्सेस पर रोटेट कर जाएगा तो आसानी से टूटेगा नहीं है, ठीक है। जिसमें भी सिंगल बॉन्ड होगा वो आसानी से टूटेगा नहीं। सिंगल बॉन्ड वाले सैचुरेटेड फैटी एसिड वाले को हाई टेम्परेचर चाहिए होगा तोड़ने के लिए, ठीक है, हाई लेवल ऑफ एनर्जी चाहिए होगी तोड़ने के लिए। लेकिन जो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है जिसमें टू बॉन्ड है, जिसमें भी डबल बॉन्ड होगा, तो ये पूरा अपने एक्सेस पे जो है रोटेट नहीं कर पाता, ऐसे ब्लॉक हो जाता है। समझ पा रहे हैं आप? ये अपने एक्सेस पे पूरा रोटेट नहीं कर पाता, ऐसे ब्लॉक हो जाता है, ठीक है। अरे समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो तुम, ठीक है। ये ऐसे ब्लॉक हो जाता है, तो इसके टूटने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो डबल बॉन्ड वाले जो रहते हैं वो जल्दी ब्रेक डाउन होते हैं, मतलब ये लो टेम्परेचर पे भी मेल्ट हो जाएगा, ये लो टेम्परेचर पे भी अपने स्टेट को छोड़ के दूसरे स्टेट में चल, चले जाएगा, ठीक है। लेकिन इसको कन्वर्ट करने के लिए, इसको इसके स्टेट से दूसरे स्टेट में लाने के लिए बहुत ज़्यादा टेम्परेचर देना पड़ेगा, ठीक है। ये बात आप समझ गए होंगे। आप ये चीज़ को हमेशा याद रखना, कभी भी कंफ्यूज नहीं होगी लाइफ में, ठीक है। फैट फंक्शन क्या होते हैं, जैसे कार्बोहाइड्रेट के फंक्शन देखे वैसे फैट के फंक्शन देखेंगे। <clears throat> फैट के फंक्शन क्या होते हैं? Provide large amount of energy, बहुत large amount of energy provide करता है फैट, ठीक है। Excessive large amount of energy जो है फैट प्रोवाइड करता है, ठीक है। uh, देखो फैट में ही एनर्जी होती है, provide large amount of energy कैसे? बहुत ज़्यादा मान लीजिए खा लिया आपने, ठीक है, तो वो एनर्जी जो है दो फॉर्म में कन्वर्ट होकर हमारी बॉडी में स्टोर होती है। एक तो कार्बोहाइड्रेट के फॉर्म में भी होती है, ग्लाइकोजन के फॉर्म में लीवर में, और दूसरी जो मेन स्टोर होती है वो एडिपोज टिश्यू में होती है फैट के फॉर्म में, एडिपोज टिश्यू में फैट के फॉर्म में, ठीक है। देखो ज़्यादा हम मोटे हो जाते हैं तो पहले तो हमारी बॉडी क्या करती है, उसको पचाते रहती है, पचाती रहती है, जितना हमें रिक्वायरमेंट है उतना बॉडी यूज़ करती है। उसके बाद ज़रूरत से ज़्यादा ही कोई खाता है, कोई पाँच पाँच बर्गर खाता है, कोई पिज़्ज़ा खाता है खूब सारे, ठीक है। तो बॉडी क्या करेगी, बॉडी एक टाइम के बाद बॉडी बोल देगी अरे भाई इतने की ज़रूरत ही नहीं है, क्यों खा रहे हो, ठीक है। तो बॉडी क्या करती है, उसको स्टोर करने लग जाती है, ठीक है। यहाँ पे उनके चर्बी आ जाएगी, ठीक है, यहाँ गले में चर्बी आ जाती है, पेट पे चर्बी आ जाएगी, ठीक है, यहाँ हाथ वाथ बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं, ठीक है। तो वो क्या है, वो एक्चुअल में मसल नहीं है, वो चर्बी है, ठीक है, वो फैट है। और वो फैट कब यूज़ होगा, जब वो भूखे रहेंगे, ठीक है, जब वो लंबे टाइम तक भूखे रहेंगे, मान लो उनको एक पिंजरे में बंद कर दिया जाए और उनको खाने पीने के लिए कुछ ना दिया जाए, तो पतले इंसान के मुकाबले थोड़े ज़्यादा दिन तक जिंदा रह पाएंगे, क्योंकि उनके बॉडी में जो फैट है वो टूट के कन्वर्ट होके सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट होगा और उनकी बॉडी को एनर्जी मिलेगी। तो समझाना मैं आपको ये चाह रहा हूँ कि फैट से हमें क्या मिलती है, एनर्जी मिलती है, ठीक है। क्लियर है बात। Control body temperature, body temperature को कंट्रोल करता है, हमारे बॉडी का टेम्परेचर क्या होना चाहिए। हम वार्म ब्लडेड होते हैं, कोल्ड ब्लडेड होते हैं, पहले तो ये पता होना चाहिए आपको, कमेंट करके बताना, मैं फिर भी बता देता हूँ। हम वार्म ब्लडेड हैं, ठीक है। वार्म ब्लडेड यानी कि हम एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने टेम्परेचर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। हम जिस जगह जाते हैं वैसे हमारा टेम्परेचर हो जाता है। हम शिमला चल जाएंगे तो हमारी बॉडी का टेम्परेचर, सॉरी, हम वार्म ब्लडेड है तो हम अपने बॉडी को एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज नहीं कर सकते। मतलब हम कहीं भी चल जाएं हमारा बॉडी का टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड ही रहेगा, 98.6 फ़ारेनहाइट ही रहेगा, ठीक है। लेकिन जो कोल्ड ब्लडेड होते हैं जैसे स्नेक, रेप्टाइल्स वगैरह, तो इनके बॉडी में क्या होता है, एनवायरनमेंट के हिसाब से चेंज होता है, ठीक है। मतलब इनका ब्लड जो है, इनकी बॉडी का टेम्परेचर जो है वो एनवायरनमेंट के हिसाब से बदलता है, ठीक है। अगर एनवायरनमेंट ठंडा तो इनकी बॉडी भी ठंडी, अगर एनवायरनमेंट गर्म तो इनकी बॉडी भी गर्म, ठीक है। इसीलिए आपने देखा होगा स्नेक वगैरह, सांप वगैरह ठंड में कम दिखते हैं, ठीक है। कम इसलिए दिखते हैं क्योंकि वो अपनी जगह पे घुसे हुए रहते हैं, वो अपने जो उनके वो जो रहते हैं क्या, उनके जो भी ठिकाने रहते हैं, मतलब बिल वगैरह जो रहते हैं उसमें रहते हैं, बाहर नहीं आते क्योंकि इनकी बॉडी की मूवमेंट बहुत स्लो है। और बाहर भी आएंगे तो आप देखना बहुत धीरे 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 चलेगा, उतनी एक्टिवनेस उसमें नहीं रहेगी। तो उसकी गलती नहीं है। एक्चुअल में होता क्या है कि कोल्ड ब्लडेड है, कोल्ड ब्लडेड है तो अपने बॉडी को एडजस्ट नहीं कर पाता, ठीक है। तो बाहर के हिसाब से उसकी बॉडी का टेम्परेचर बदलता है, चेंज होता है सीजन के हिसाब से। लेकिन हमारे बॉडी में बरसात हो, आंधी हो, तूफान हो, कुछ भी हो, हमारा बॉडी का टेम्परेचर फिक्स है, तभी तो हम सबसे ज़्यादा बेस्ट मैमल हैं, ठीक है। क्लियर है ये बात। तो कंट्रोल बॉडी टेम्परेचर करता है फैट। फैट के दो इंपॉर्टेंट फंक्शन हुए, provide large amount of energy and control body temperature, ठीक है। इसके बाद lipids are generally water insoluble. Lipids कैसे होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल होते हैं। लिपिड्स क्या होते हैं, फैट का ही टाइप होता है, मैंने अभी पहले बताया था, इसको याद रखना भैया, याद रखते हो नहीं रखते हो तुम, ठीक है। लिपिड्स फैट का एक टाइप होता है। Lipids are generally water soluble, water soluble होते हैं, वाटर इनसॉल्युबल, सॉरी सॉल्युबल नहीं, वाटर इनसॉल्युबल मतलब पानी में घोलोगे ना, सीधी सी बात है, घी को पानी में घोलोगे, तेल को पानी में घोलोगे, घुलेगा, ऊपर आ जाता है, ठीक है।
अरे आता है नहीं आता है, ठीक है। तो इनसॉल्युबल है मतलब घुलता नहीं है। चीनी को पानी में घोलोगे तो घुल जाएगी पूरी, ठीक है, तो वो सॉल्युबल है, समझ पाए। ये तो बच्चों वाली बात है, इनसॉल्युबल सॉल्युबल तो पता ही होगा आपको। तो lipids are generally water insoluble, ठीक है। They could be simple fatty acid. ये क्या होते हैं, ये सिंपल फैटी एसिड होते हैं सर, ठीक है। ये कैसे होते हैं, सिंपल फैटी एसिड होते हैं। लिपिड होते तो फैट ही हैं, लेकिन ये कॉम्प्लेक्स टाइप के फैटी एसिड नहीं है, ये सिंपल टाइप के फैटी एसिड होते हैं, ठीक है। क्लियर ये बात। तो आज इतना ही रखते हैं इस पार्ट को, ये फिफ्थ पार्ट था। कल से थोड़े लंबे पार्ट बनाऊंगा मैं, एटलीस्ट तीस मिनट के हुआ करेंगे, ठीक है। पच्चीस तीस मिनट या चालीस मिनट का एक वीडियो हुआ करेगा, तो कल से थोड़े से लॉन्ग ड्यूरेशन वाले वीडियो मिलेंगे आपको, ठीक है। चलिए, thank you so much for watching this video, love you all.